नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, हम आपको चैनल के माध्यम से आपको स्वास्थ्य संबंधी बहुत से समाधान के बारे में बताते हैं। बहुत सी शारीरिक परेशानियों को दूर करने के लिए हम आपको घरेलू उपायों के बारे में बताते हैं। आपका सही स्वास्थ्य और सुखी जीवन ही हमारा उद्देश्य है। तो आइए आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं युवतियों में दाढ़ी मूछ क्यों आती है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके कारण बहुत सी युवतियाँ शर्म महसूस करती हैं। तो हम बात कर रहे हैं दाढ़ी मूछ उगने की। जब उनके चेहरे पर दाढ़ी मूछ उगाती है तो वह उनके लिए एक बहुत बुरा अनुभव होता है। तो आज हम इसी विषय में बात करेंगे कि औरतों को दाढ़ी मूछ क्यों आती है। पीसीओएस यह एक खतरनाक हार्मोन डिसऑर्डर है जो औरतों के रिप्रोडक्टिव सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है, ओवरी को नुकसान पहुंचाता है। ओवरी से अंडे निकलते हैं जो स्पर्म के साथ मिलकर भ्रूण बनाते हैं, लेकिन जब ओवरी से अंडे नहीं निकलते हैं तो उस पर एक सिस्ट बन जाती है। इनके अंदर एक लिक्विड होता है। ये सिस्ट एक एंड्रोजन के नाम से एक हार्मोन पैदा करते हैं। दस में से हर एक औरत को ये सिंड्रोम होता है। दस में से छः इमेज लड़कियां होती हैं। आइए आपको बताते हैं कि पीसीओएस होता क्या है। यह एक पीसीओएस पॉलीसिस्टिक सिंड्रोम का एक रीज़न होता है। हमारा लाइफस्टाइल पैटर्न, यह पैटर्न 25 से 30 सालों में काफ़ी बढ़ गया है। यह एक बीमारी नहीं, यह एक सिंड्रोम है जो फैटी एसिड के ज़्यादा बढ़ जाने से होता है। इसके अलावा यह पौधों में ज़्यादा खाद के इस्तेमाल से और प्रदूषण के कारण भी बढ़ रहा है। इस सिंड्रोम में हार्मोनल चेंज होता है जिससे चेहरे पर बाल उगाते हैं और साथ ही साथ प्रजनन क्षमता पर बुरा असर पड़ता है। एक मेडिकल रिसर्च में देश भर में पीसीओएस को लेकर एक सर्वे हुई जिसमें पाया गया कि यह समस्या औरतों में ज़्यादा बढ़ रही है। आइए जानते हैं इसकी वजह क्या है। इस पीसीओएस से गुजर रही औरतों में इसका लेवल बढ़ जाता है। पैंक्रियाज से निकलने वाला एक हार्मोन है। ये शरीर में शुगर को एनर्जी में कन्वर्ट करने में मदद करता है। आमतौर पर इससे शरीर में पुरुषों जैसे हार्मोन्स बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से छाती, पेट आदि स्थानों पर बहुत ज़्यादा बाल आ जाते हैं। इसके ज़्यादा बढ़ जाने से डायबिटीज़ का भी खतरा रहता है, मोटापा बढ़ जाता है, नींद आने में दिक्कत होने लगती है, दिल की बीमारियां होने लगती है, यहाँ तक कि यूट्रस में कैंसर तक हो सकता है। आइए बात करते हैं अब इसके इलाज की। इस सिंड्रोम का पूरी तरह से इलाज तो नहीं है, लेकिन सही तरीके से एक्सरसाइज से पीसीओएस का कंट्रोल किया जा सकता है। लोगों को ज़्यादा फाइबर और प्रोटीन वाली चीज़ों को अपने खाने में शामिल करना चाहिए। इसके अलावा फल और सब्जियां ज़्यादा खानी चाहिए। जिन चीज़ों में कार्बोहाइड्रेट कम होता है वह चीज़ें ज़्यादा खानी चाहिए। लो जीआई वाले फल खाने चाहिए, जैसे अंगूर, कीवी, संतरे आदि। ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स जैसे फैटी पदार्थों से परहेज करना चाहिए। इसके अलावा बताते हैं कि ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड किन किन चीज़ों में होता है। तुलसी के बीज, अखरोट, राई, राई का तेल, सोयाबीन, ककड़ी के बीज, बीन्स आदि में ओमेगा थ्री और सिक्स फैटी एसिड पाया जाता है। मिनरल से भरपूर हरी सब्जियों को रोज़ाना अपने खाने में शामिल करना चाहिए। मैग्नीशियम से भरपूर फूड का सेवन करना चाहिए। इसमें आते हैं सोयाबीन, कद्दू के बीज, दही, मछली, केला, बादाम, स्ट्रॉबेरी, अंजीर, पालक। रोज़ाना डाइट में अगर आप इस प्रकार का भोजन शामिल करेंगे तो युवतियों में दाढ़ी मूछ की ये जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।